हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम एक लाइव डेमो के साथ देखने वाले हैं कि कैसे आप अपने Etsy shop का जो registered mail id है और जो registered mobile number है उसको आप सक्सेसफुली चेंज कर सकते हैं। आप जब भी अपने Mobile Number और मेल आईडी को चेंज करने बैठे तब अपना जो पुराना मेल आईडी है और जो पुराना नंबर है और जो नया मेल आईडी आप डालने वाले हो और जो नया Mobile Number आप डालने वाले हो उसको अपने पास में लेकर बैठिए, ताकि जब भी आप ये सब चीजें चेंज करने बैठो तो आपको किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो अभी हम चलते हैं हमारी स्क्रीन पर और देखते हैं कि ये प्रोसेस आपको कैसे करना है। तो चलिए चलते हैं स्क्रीन पर।
तो सबसे पहले आपको अपने शॉप पे जाना है। यहाँ पे देखिए आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे। तो सबसे पहले हम आपकी मेल आईडी को चेंज करेंगे। तो मेल आईडी को चेंज करने के लिए आपको ये जो शॉप मैनेजर का जो आइकन है यहाँ पे आना है। यहाँ पे ड्रॉप डाउन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, शॉप मैनेजर और Etsy मार्केट प्लेस का। तो आपका जो मेल आईडी है वो Etsy मार्केट प्लेस से ही चेंज होगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे आपको सिंपली ये जो आपका फोटो लगा हुआ है ये वाला आइकन है, यहाँ पे ड्रॉप डाउन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको सीधा अकाउंट सेटिंग में चले जाना है। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करोगे देखिए आपका अकाउंट का डिटेल आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे, आपको नीचे आना है। यहाँ पे देखिए आप अपने Password को भी चेंज कर सकते हो, अपने नए वाले Password आपको डालने हैं और ऊपर पुराने वाले Password डाल के आप Password भी चेंज कर सकते हो। इसके ही नीचे आपको अपने मेल आईडी चेंज करने का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे आपका करंट मेल है, स्टेटस उसका बता देगा। नीचे आपको चेंज योर मेल का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आपको अपना नया मेल डालना है, उसी मेल को अगेन टाइप करके कंफर्म करना है। नीचे आपका Password आ जाएगा। ये सब डिटेल भरने के बाद आपको चेंज मेल पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे आपने जो नया मेल आईडी डाला है उस पे एक Etsy से लिंक आएगा कि confirm your new email address, तो आपको वहां पे क्लिक करना है। तो आपका जो नया मेल आईडी है वो कंफर्म हो जाएगा, प्लस ये जो आपका पुराना मेल आईडी है वो हट जाएगा और आपका Etsy पे नया मेल आईडी आ जाएगा। अभी हम देखते हैं कि कैसे आपको अपना Mobile Number चेंज करना है। तो Mobile Number चेंज करने के लिए आपको फाइनेंस वाले ऑप्शन पे आना है। यहाँ पे आप जैसे क्लिक करोगे सबसे नीचे आपको लीगल एंड टैक्स इंफॉर्मेशन का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे आपके सामने देखो आपका शॉप का इंफॉर्मेशन आ जाएगा। यहाँ पे आपको सिंपली ये जो एडिट का बटन है यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर सबसे नीचे फ़ोन नंबर मिलेगा आपका जो अभी रजिस्टर्ड है। तो आपको सिंपली इस नंबर को हटा के नया नंबर ऐड कर देना है और सबमिट टू Etsy कर देना है। अगर आपको अपने नए वाले फ़ोन नंबर पे या पुराने वाले फ़ोन पे कोड आ रहा है तो वो भी आपको डालना रहेगा इन केस अगर Etsy भेज रहा है तो। तो इस तरह से आपका ये फ़ोन नंबर भी चेंज हो जाएगा।
अब देखिए आपका जो फाइनेंस में है वो Mobile Number वहाँ पे चेंज हो गया, बट अगर कोई भी ओटीपी वगैरह आ रहा है तो वो अभी भी पुराने नंबर पे ही आ सकता है। इन केस अगर Etsy अपने सिस्टम से आपके फाइनेंस में जो भी डिटेल है उसको अपडेट नहीं करता है तो इन केस अगर आपका ओटीपी अभी भी पुराने नंबर पे आ रहा है बट आपको ये चाहिए कि मुझे अपने नए नंबर पर ही ओटीपी चाहिए, तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको जाना है ये जो अकाउंट के पास में सिक्योरिटी वाला ऑप्शन है यहाँ पे। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे, यहाँ पे देखिए आपको एक ऑप्शन दे रखा है two factor authentication ऑन का। तो यहाँ पे आपको simply turn off two F A कर देना है। यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना और आपका जो अभी पुराना नंबर है उस पे एक कोड जाएगा, तो वो कोड आपको यहाँ पे पहले डालना रहेगा। जैसे ही आप ओटीपी डालोगे आपका two factor authentication ऑफ हो जाएगा। तो अभी आपको सिंपली यहाँ पे टर्न ऑन टू एफ ए पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखिए आपको वाया एस एम एस या फिर फ़ोन या ऑथेंटिकेटर ऐप के थ्रू आप जो भी अभी नया फ़ोन नंबर डालोगे उस पर आपको कोड मिलेगा। तो यहाँ पे सिंपली आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर डालना है, कंट्री कोड आपका जो भी कंट्री है उस हिसाब से आप सेलेक्ट कर दीजिए। आपको यहाँ पे अपना नंबर डालना है। नंबर डालने के बाद आपको सिंपली सेंड कोड पे क्लिक कर देना है। तो आपका जो भी नंबर है उस पर एक कोड आएगा, तो वो कोड यहाँ पे आपको एंटर करना है। जैसे कि मैं यहाँ पे ये कोड वाला एंटर कर रहा हूँ, ये करके आपको सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो अभी आपका जो भी Mobile Number है वो चेंज हो जाएगा। अब ये कोड आपको यहाँ से कॉपी करके अपने पास रखना है ताकि फ्यूचर में आपके काम आ सके। सबसे ज़रूरी चीज़, अगर आपका Mobile Number गुम गया है या फिर आप अपने Mobile Number को बिल्कुल ही एक्सेस ना कर पा रहे हो, तो अगर आपके पास registered mail id है तो अपने सिस्टम में अपने मेल आईडी के साथ लॉगिन कीजिए और फिर Etsy पे जाकर आप कंटिन्यू विद गूगल कर सकते हैं। इससे आप अपने Etsy का जो शॉप है उसमें लॉगिन कर सकते हो। इसके बाद आप फिर सेलर सपोर्ट से कांटेक्ट करके अपना Mobile Number वगैरह का सॉल्यूशन ले सकते हो। I hope ये वीडियो आपके बिजनेस में कुछ वैल्यू ऐड करेगा। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.